नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। आज हम सीखेंगे bahya kumbhaka pranayama. ये जो bahya kumbhaka pranayama है, हानि रहित प्राणायाम है, इसके कोई नुकसान नहीं है, बशर्ते आप कोई गलती ना करें। इस प्राणायाम को करने से मन जो है वो स्थिर हो जाता है। जिनके भी मन में बहुत ज़्यादा चंचलता है, जो मनोरोगी है, वह अगर इस प्राणायाम को करते हैं तो काफ़ी लाभ पहुंचाता है। जिनको कोई डिसीजन लेने में दिक्कत होती है, मन स्थिर नहीं रहता, मन में अलग-अलग विचार आते हैं और जिसकी वजह से बहुत सारे और भी समस्याएं हो जाती है, जैसे अनिद्रा की समस्या हो जाती है। इस प्रकार से मन से रिलेटेड जो भी समस्या है, इस प्राणायाम को करने से वो ठीक हो जाती है। इतना ही नहीं, bahya kumbhaka pranayama करने से जो हमारे सांसों से संबंधित समस्या है वह भी ठीक हो जाती है। मन की एकाग्रता बढ़ती है और जो हमारी बुद्धि है तीक्ष्ण और तेज हो जाती है, मेमोरी पावर इससे बढ़ जाती है। तो चलिए सीखते हैं ये प्राणायाम किस प्रकार से करना है। इस प्राणायाम को करने के लिए आपको किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठना है, जैसे सुखासन, पद्मासन, सिद्धासन, स्वस्तिकासन, किसी भी आसन में आप आराम से सुखपूर्वक बैठ जाइए। उसके बाद आपको दोनों नासिकाओं से सांस को एक बार में ही बाहर निकालना है। पूरी सांस बाहर निकाल के उसको बाहर ही रोकना है, यानी कि बाहर उसको कुंभक करना है। जब सांस को पूरी तरह से बाहर निकाल के रोकेंगे, उसके बाद आपको मूल बंद लगाना है और उड्डयन बंद लगाना है। मूल बंद अपने गुदा मसल को ऊपर पुल करके रखना है, खींच के रखना है और उड्डयन बंद अपने पेट को पूरा अंदर खींच के रखना है। सांस बाहर रुकी हुई, दोनों बंद लगे हुए, यथाशक्ति इसको होल्ड करना है। जबरदस्ती बिल्कुल भी नहीं करनी, क्षमता से ज़्यादा इसको होल्ड करेंगे तो नुकसान हो जाएगा। जितना आप आसानी से सांस को बाहर रोक कर रख सकते तब तक ही रुकना है। उसके बाद बंदों को छोड़ते हुए सांस को अंदर भरना है। जब सांस अंदर आएगी तो फिर से एक ही बार में उस सांस को पूरा बाहर निकाल के फिर बाहर रोकना है और फिर दोनों बंद लगाने हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि सांस को अंदर भरेंगे, बाहर निकाल के बंद लगाएंगे और ज़बरदस्ती उसको रोकने की कोशिश करेंगे। उसके बाद जब रुकी नहीं जाती, धड़ाम से बंद को छोड़ देंगे, झटके से सांस को अंदर भरेंगे। तो ऐसे झटके से सांस लेनी पड़े इतना भी आपको रोकना नहीं है, सुखपूर्वक आसानी से जितना रोक सकते उतना। दूसरी गलती क्या करते हैं कि सांस को ज़्यादा रोकते हैं और उसके बाद सांस चढ़ जाती है तो फिर बीच में दो चार सांसें ऐसे नॉर्मल ले लेते हैं। ऐसा नहीं करना, हर सांस के साथ साथ bahya kumbhaka आपको करना है। सांस अंदर भरी, बाहर निकाल के होल्ड की और बंद लगाए, यथाशक्ति रोका, फिर दूसरी सांस जब अंदर भरेंगे तो उसी सांस को पूरी तरह से बाहर निकाल के फिर से बंद लगेगा, बीच में नॉर्मल ब्रीदिंग नहीं। इस प्रकार से आप तीन चक्र से लेके इक्कीस चक्र तक पूरा कर सकते। जैसे सांस को भर के रोका, बंद लगाए, फिर बंदों को छोड़ते हुए सांस को बाहर निकाला, यहाँ पर आपका एक चक्र पूरा हो जाएगा। इस प्रकार से तीन, सात, ग्यारह, इक्कीस अपने टाइम के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार आप इसको धीरे धीरे बढ़ा भी सकते हैं और इसको कर भी सकते हैं। बस सावधानियां जो मैंने बताई उसी चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़बरदस्ती सांस को क्षमता से ज़्यादा नहीं रोकना है और थोड़ा सा ध्यान जो हृदय रोगी है, जिनको दमा अस्थमा की समस्या है, वो थोड़ा सा ध्यान देके करे कि उनको ज़्यादा कुंभक नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी बाह्य कुंभक प्राणायाम के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।